सभी का स्वागत है। मैं Archana Mishra, Lalbagh girls inter college के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। और बच्चों, जैसा कि Class 10th और कॉमर्स में हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था व्यापार प्रणाली, उसमें हम चैप्टर पढ़े थे समय तथा श्रम बचाने वाले यंत्र। उसमें हम कुछ यंत्रों के बारे में पढ़ चुके थे। आज हम उसी में पढ़ेंगे समय और श्रम बचाने वाले और कौन कौन से यंत्र हैं। आइए आज हम देखते हैं आगे।
पिछले लेक्चर में हम पढ़ चुके थे फोटोस्टेट तक। आगे आज हम पढ़ेंगे रे रिजगारी छांटने वाली मशीन। रिजगारी छांटने वाली मशीन क्या होती है कि इसमें जो कॉइन्स होते हैं, जो सिक्के होते हैं, उनको अलग अलग हम कर लेते हैं कि जैसे पहले एक रुपए का, दो रुपए का, पांच रुपए का सिक्का अगर हमारे पास होती है उसको हम अलग करते हैं। इसी काम इस मशीन से किया जाता है। चलिए देखते हैं। यह मशीन उन कार्यालयों में अधिक उपयोगी है जहां रुपये पैसे का नगद लेन देन होता है। नगद लेन देन में रेजगारी का आना स्वाभाविक है, अतः रेजगारी छांटने के लिए इस मशीन का प्रयोग किया जाता है। कई प्रकार के सिक्के जैसे एक रुपया, पचास पैसे, पच्चीस पैसे, हालांकि ये अब नहीं चलते, पहले चलते थे, बीस पैसे, दस पैसे, पांच पैसे आदि के एक साथ मिले होने पर इस मशीन में डाल देने पर यह सब अलग-अलग तश्तरियों में आ जाते हैं। एक मशीन होती है उसमें कॉइन छेद बने होते हैं कि पांच रुपए का सिक्का इसमें जाएगा, एक मतलब साइज होता है, तो जिस जिसमें के सिक्के होते हैं उसमें जैसे छन्नी देखी आपने ना, उसी तरह से कार्य करता है। ये डाल देने पर सब अलग-अलग तश्तरियों में आ जाते हैं। जितने प्रकार के सिक्के होते हैं उतनी ही तश्तरियां भी होती हैं। सिक्के छंट जाने के बाद उन्हें गिन लिया जाता है। याद रखें, यह मशीन सिक्के छांटकर अलग कर देती है, गिनने का काम कर सकती है, नहीं कर सकती है। यह यंत्र हाथ से तथा बिजली से चला, चल सकता है। व्यवहारिक रूप में इस यंत्र का प्रचलन नहीं के बराबर, यानी इसका प्रचलन क्या है, यानी आजकल ये बहुत कम ही जगह पे आपको मतलब ना के बराबर देखने को मिलता है। आगे क्या है, बीजक मुद्रक यंत्र। इस मशीन का प्रयोग बीजक बनाने में किया जाता है। यह मशीन छोटे टाइपराइटर के समान होती है। जिन कार्यालयों में सहस्त्रों बीजक प्रतिदिन तैयार, बीजक क्या होता है, जब माल को खरीदा और बेचा जाता है उसके लिए बीजक तैयार किए जाते हैं, बिल जैसा होता है, तैयार होते हैं, वहां इस मशीन का विशेष रूप से प्रयोग होता है। यह मशीन बीजकों के शीघ्र तथा त्रुटि रहित बना देती है। यानी आपको जो लिखना पहले रहता था वो लिखने का न करके आप क्या कहते हैं, इसमें सब छपा हुआ रहता है और बिल आराम से तैयार रहता है। नेक्स्ट है आपका चेक रकम रक्षक यंत्र। बच्चों, समाचार पत्रों में तुम प्राय पढ़ते होगे अमुक बैंक से जालसाजों ने जाली रकम निकालकर चेक को भुना लिया। इस प्रकार रकम में परिवर्तन किए जाने को रोकने के लिए रोकने के लिए इस यंत्र प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यानी जो डुप्लीकेट चेक या कोई भी चेक गलत तरीके से ना निकाला जा सके या उनसे पैसा ना निकाला, उसका प्रयोग इसका, इसका यूज किया जाता है चेक प्रोटेक्टर का। चेक पर धनराशि शब्दों में एवं अंकों में छप जाती है। पहले इस यंत्र में रकम छप जाती है, किंतु नवीनतम यंत्रों में रकम कट जाती है, इस कारण रकम में परिवर्तन की संभावना के लिए नहीं के बराबर होती है। यानी आपकी जो रकम लिखी होगी वो शब्दों में भी होगी और अंकों में भी होगी और उसमें टेप जैसा लगा दिया जाता है जिससे क्या उसकी रकम में कोई परिवर्तन ना किया जा सके। नेक्स्ट क्या है आपका? डाक तौल यंत्र। इसका प्रयोग अभी भी होता है। बड़े बड़े व्यापारियों को जिन्हें रजिस्ट्री, पार्सल आदि प्रयास करना होता है, इस मशीन की आवश्यकता होती है। व्यापारी इस मशीन के तौल के अनुसार डाकघर से टिकट मंगाकर रजिस्ट्री अथवा पार्सल पर चिपका देते हैं। इस यंत्र से डाकघर में लगने वाले समय में बचत होती है। आप ये देख रहे हैं डाक तौल यंत्र है, ठीक है। और ये क्या है आपका नंबर डालने वाली मशीन। आपने देखा होगा जब आप कोई बुक वगैरह लीजिए तो उस पर ऐसे मोहर लगाते हैं वो। इसमें क्या होता है, नंबरिंग पड़ी रहती है। और साथ में कार्यालय में इसका यूज क्यों होता है कि आपको अगर टोकन देना है तो इसी से आप इजिली दे सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। संख्या डालने वाली मशीन आपने पीछे देखी कैसे होती है, अब इसके बारे में देखते हैं। इस मशीन का प्रयोग छाप खानों में होता है। इस मशीन से यंत्रों, बिलों, बीजक आदि पर नंबर शीघ्रता से डाले जा सकते हैं। जब एक संख्या किसी पृष्ठ पर पड़ जाती है तो दूसरी संख्या अगले पृष्ठ पर स्वतः ही छप जाती है। उन सरकारी कार्यालयों में जहां रुपया पाने की रसीद दी जाती है, इस मशीन से कैशमीमो में नंबर डाले जाते हैं। अगला क्या है, पत्र खोलने का यंत्र। मान लीजिए आप व्यापारी हैं, आपके यहाँ बहुत सारे पत्र आते हैं तो उनको खोलने के लिए भी एक मशीन का प्रयोग किया जाता है। प्रायः लिफाफे में रखे पत्रों को निकालने के लिए इन्हें फाड़ना पड़ता है तथा लिफाफे के साथ पत्र भी न फट सकता है, खराब हो सकता है, हो जाने का भय बना रहता है। इस यंत्र की सहायता से पत्र को जिस स्थान में चाहो खोला जा सकता है। इससे समय की बचत होती है तथा पत्र के फटने की आशंका भी नहीं रहती है। मुहर लगाने की मशीन, ये आप सभी ने देखी होगी। कुछ पत्रों को अधिक सुरक्षा के लिए पत्र के कुछ भागों में मोहर लगाना आवश्यक होता है। इस मशीन से मोहर लगाने का काम आसानी से हो जाता है तथा अल्प समय में अनेकों पत्रों में मोहर लग जाती है। इस यंत्र में चमड़ा या लाख बेकार नहीं जाता है। नवीनतम आविष्कृत मशीन मोहर लगाने के बजाय एक पतला फीता चिपका देती है, जिससे पत्र या पार्सल अधिक सुरक्षित हो जाता है। यह मशीन से भी चलाई जा सकती है। छिद्र लेखन यंत्र यानी छेद करने के लिए इस मशीन से पत्रों पर लिखने के स्थान पर छिद्र अंकित किए जाते हैं। समानता या मशीन चेक, ड्राफ्ट आदि लिखने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इस मशीन की छिद्र लिखाई में किसी भी प्रकार का परिवर्तन किया जाना संभव नहीं होता है। फिर क्या है, तार सिलाई मशीन यानी स्टेपलिंग मशीन। आपने देखा होगा, स्टेपलर सभी ने देखा होगा। आजकल व्यापारियों में कागज नत्थी करने के लिए इस मशीन का प्रयोग किया जाता है। इस मशीन में अनेकों कागज लगाकर मजबूती से नत्थी किए जा सकते हैं। इस मशीन का प्रयोग समानता दफ्ती के दफ्तरी के यहाँ किया जाता है। वैसे बैंकों एवं बड़े बड़े व्यापारिक गृहों में नोटों की गड्डियाँ बनाने के लिए भी इस मशीन का प्रयोग किया जाता है। इसका चित्र सामने दिया हुआ है। ठीक है, ये देखिए आप क्या करते हैं, आपने देखा होगा कभी कभी आप नोट की जब एक स्टेपल करी हुई गड्डी देखते हैं, उसमें भी लगी रहती है पेन से, और आपने स्टेपलर का एक बहुत छोटा सा उदाहरण देखा होगा, आप लोग भी यूज करते हैं। आगे क्या है, रोकड़ लेखन मशीन, यानी आप इससे रोकड़ को काउंटिंग करके लिख सकते हैं। जिस व्यापारी के यहाँ नगद माल बिकता है वहाँ रोकड़ लिपिक को यह मशीन दी जाती है। इस मशीन के अंदर एक लंबे कागज की चरखी लगा दी जाती है। इसके द्वारा यह ज्ञात हो जाता है कि अब तक कितने रुपए का माल बिक चुका है। इस मशीन की सहायता से नगद के पर्चे तैयार किए जाते हैं। जब नगद के पर्चे तैयार होते हैं तो यह वह मशीन राशि मशीन में लगी कागज की रील पर छप जाती है। इसके बाद योग भी स्वतः ही लग जाता है और विक्रय की कुल राशि ज्ञात हो जाती है। इसमें त्रुटि व बेमानी की संभावना नहीं रहती। अगर आप लिखित करेंगे तो उसको काट पीट सकते हैं, लेकिन क्योंकि यह मशीनरी होती है तो ऑटोमेटिक सारी चीजें कैलकुलेट कर देता है। इसके प्रयोग करने से कैश मेमो की दूसरी नकल रखने की आवश्यकता नहीं होती है। आजकल आप लोगों ने देखा होगा ना, मॉल वगैरह में जाइए, वहां पे आपको बिल मिल जाते हैं, बिल्कुल वैसा ही होता है। पुष्प पालन यंत्र बड़े बड़े व्यापारी कार्यालयों में, बैंक, बीमा कंपनियां आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। इस मशीन से रोकड़ बही, जर्नल खातों की प्रविष्टियां, तुलन पत्र तथा आर्थिक चिट्ठे बनाने में बड़ी सहायता मिलती है। नेक्स्ट है दूरभाष। जितना जरूरी है उतना ही बेटा आपके लिए बता रही हूँ। दूरभाष सभी जानते हैं। दूरभाष एक छोटी सी मशीन होती है जिसका आविष्कार 1877 में हुआ था। ये अंडरलाइन कर लीजिएगा कि टेलीफोन, ठीक है, कब हुआ था? 1877 में हुआ था। इस यंत्र की सहायता से आप अपने घर या दुकान पर बैठे हुए अपने देश के व्यक्तियों से ही नहीं वरन विदेशों में रहने वाले व्यक्तियों से भी बातचीत कर सकते हैं। किंतु यह आवश्यक है जिस व्यक्ति से आप बातचीत करना चाहते हैं उसके यहाँ भी दूरभाष यंत्र हो। ठीक है, अब क्या है आगे देखते हैं। दूरभाष द्वारा समाचार भेजना पत्रों की अपेक्षा लिखित कारणों से श्रेष्ठ है। कैसे, इसकी इंपॉर्टेंस कैसे है? समाचार शीघ्र पहुंच जाता है तथा साथ साथ उत्तर भी मिल जाता है। यानी आपने किसी को फोन किया, वो आपको पूरी बात भी बता देता है। दूरभाष पर दोनों व्यक्ति इस प्रकार बात करते हैं जैसे कि आमने सामने बैठकर बात करते हैं। दूरभाष पर पूरी वार्तालाप यानी फोन पर पूरी बातचीत की जा सकती है। यदि आवश्यक है तो पत्र द्वारा वार्तालाप भी पुष्टि भी किया जाए, यानी आपको किसी ने पत्र भेजा, उसने भेजा है या नहीं भेजा, इसके बारे में भी आप जानकारी ले लेते हैं। एक ही शहर में दूरभाष और समाचार भेजने में वह बहुत कम होता है, यानी आप फोन कर सकते हैं किसी को बहुत कम दर पर। आगे देखते हैं, मोबाइल फोन। मोबाइल फोन आपने देखा ही है। यह आधुनिक तार रहित संचार उपकरण है। छोटा उपकरण होने के कारण इसे सरलता से अपने साथ पर्स या जेब में रखा जा सकता है। इसके द्वारा ऐसे व्यक्तियों से बातचीत की जा सकती है जिनके पास मोबाइल फोन साधारण फोन होता है। कागज मोड़ने वाली मशीन, इस मशीन का प्रयोग उन बड़े व्यापारियों कार्यालयों में किया जाता है जहां एक ही समय में कई प्रकार के पत्रों को भेजने का काम करते हैं। काम लेने से पूर्व इस मशीन के विभिन्न प्रकार के मोड़ या एक साथ कई मोड़ देने के लिए आवश्यकता अनुसार समायोजित कर लिया जाता है। लिफाफा चिपकाने वाली मशीन, इस यंत्र का प्रयोग बाहर जाने वाले पत्रों को चिपकाने या बंद करने के लिए किया जाता है। कंप्यूटर्स, इससे आप बहुत अच्छे से परिचित होंगे। कंप्यूटर विज्ञान की आधुनिकता की देन है। इसके आविष्कार को लगभग बत्तीस वर्ष हो चुके हैं। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर विज्ञान का जनक कहा जाता है। स्पेस टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में हुई प्रगति जैसे चांद पर मानव को उतरना में कंप्यूटर का विशेष योगदान है। कंप्यूटर एक सूचना यंत्र होता है यह प्रदत्त निर्देशों के आधार पर सूचना प्राप्त करके उनका विश्लेषण कर सकता है। इलेक्ट्रोस्टेट मशीन, किसी भी पत्र, प्रलेख, चित्र आदि को हूबहू प्रति इस मशीन की सहायता से कुछ ही क्षणों में प्राप्त की जा सकती है। इसके द्वारा प्रतिलिपि अलग अलग रंगों में प्राप्त की जा सकती है। मूल पत्र की अपेक्षा प्रतिलिपि का आकार छोटा या बड़ा भी किया जा सकता है। ऐसी प्रतिलिपि न्यायालय द्वारा मान्य होती है। ये बच्चों आपका चैप्टर समय तथा श्रम बचाने वाले यंत्र आज समाप्त होता है। इसका हम क्वेश्चंस आपको बताएंगे, वो करेंगे आप, और आगे है फिर हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।